Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि सोर्स डॉक्यूमेंट्स क्या हैं और टेली प्राइम में इनका क्या उप्योग है इसके पहले वाली तीन वीडियो में हमने आपको क्रमशह, सिंगर लेजर बनाना, मल्टिपल लेजर बनाना और लेजर को आल्टर और डिलीट करना बताया था आईए अब आगे चलते हैं अभी तक हमने टेली की कुछ वीडियो में जो बताया उसमें मुख्य है नई कंपनी और लेजर बनाना अब इसके बाद सबसे महत्पूर्ण काम है ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करने का अकाउंटिंग की प्रोसेस में सबसे पहले आपको ट्रांजेक्शन्स पहचानना होते हैं और उसके बाद उन्हें रिकॉर्ड करना होता है Transaction Record करने के लिए कुछ आधार चाहिए होते हैं जिनसे ये सिद्ध हो सके कि Transaction हुआ है यानि Transaction Record करने के लिए हमें कुछ प्रमाण की जरुरत होती है और ये प्रमाण ही Source Documents कहलाते है सररशमतों में कह सकते हैं कि Source Documents की जरूरत हमें व्यवसाय या व्यापार में Transaction की सबूत के रूप में होती है और इनी के आधार पर Tally में Transactions Record किये जाते हैं इन Documents में Transactions से संबंदे डिटेल्स होती हैं जैसे लेंदेन की तारीख, उससे जुड़ी पार्टियों, सामान, राशी, आधी का विवरन इत्यादी तो आईए देखते हैं Tally में Transaction Record करने के लिए कौन-कौन से Source Documents की जरूरत होती है इन में सबसे पहले है Bill या Invoice जब कोई व्यापारी किसी खरीददार को उधार माल बेचता है तो वो Cells Invoice बनाता है नमूनी के लिए हम आपको एक Bill दिखा रहे हैं इसमें खरीददार का नाम, पता, जो माल बेचा है, उसकी डीटेल्स, उसका Amount और Payment Condition इत्यादी लिखी होती है खरीददार के लिए ये खरीदी का सबूत है और इसके आधार पर वो अपने यहां उधार खरीदी का Transaction Record करता है दूसरा है Cash Memo या Cash Invoice जब कोई व्यापारी किसी खरीददार को नकद माल बेचता है तो वो Cash Memo या Cash Invoice बनाता है नमूने के लिए हम आपको एक Cash Memo दिखा रहे हैं इसमें कई बार खरीददार का नाम और पता होता है और कई बार नहीं उसके इस्थान पर सिर्फ Cash लिखा होता है साथ ही जो माल बेचा जाता है उसकी पूरी डिटेल उसका Amount त्यादी लिखा होता है खरीददार के लिए ये नकद खरीदी का सबूत है इसके आधार पर वो अपने यहां नकद खरीदी का ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करता है तीसरे डॉक्यूमेंट है Receipt यानि Receipt जब कोई खरीददार उधार माल खरीदता है और फिर बाद में उस माल का भुक्तान करता है तब भुक्तान प्राप्त करने वाला यानि सप्लायर उसे एक रसीद देता है जिसमें रसीद की तारीख, खरीददार की डिटेल्स, अमाउंट और वो पेमेंट किस संदर्ब में प्राप्त हुआ है उसकी डिटेल्स होती है नमूनी के लिए हम आपको एक रसीद दिखा रहे है खरीददार के लिए ये रसीद भुकतान किया गया है इसका सबूत है और वो इसके आधार पर अपने यहाँ पेमेंट का ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करता है अगला डॉक्यूमेंट है चेक जब कोई खरीदार उधार माल खरीदता है और वो उस माल का भुकतान बैंक के चेक द्वारा करता है तो इस चेक की डिटेल्स के आधार पर इस ट्रांजेक्शन को खरीदार और सप्लायर दोनों अपनी पुस्तकों में रिकॉर्ड करते हैं चेक से जो भी लिंदिन होता है वो बैंक के माध्यम से होता है और बैंक स्टेट्मेंट में उस चेक का विवरेंट दिखा जा सकता है नमूने के लिए हम आपको एक चेक दिखा रहे हैं अगला है क्रेडिट नोट यानि सेल्स रिटर्न जब कोई खरिदार खरीदा हुआ माल सप्लायर को पूरा या अंशिक रूप से यानि कि कुछ मात्रा में वापिस करता है तो सप्लायर उस ट्रांसेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए अपने यहां क्रेडिट नोट बनाता है और यही क्रेडिट नोट माल वापस प्राप्त हुआ इसके सबूत के रूप में खरीदार को देता है इसी तरह कई बार खरीदार माल से संबंधित को शिकायत करता है और यदि सप्लायर उन शिकायतों से सहमत होता है तो खरीददार को कुछ छूट प्रदान करता है और इस प्रकार की छूट के लिए भी supplier credit note बना कर खरीददार को देता है credit note में खरीददार की details के साथ ही माल की details या छूट का कारण और amount लिखा जाता है इसके बाद है debit note यानि purchase return जब कोई खरीददार खरीदा हुआ माल supplier को पूरा या अंशिक रूप से वापस करता है तो खरीददार इस वापसी के transaction को अपने यहां record करने के लिए debit note बनाता है साथ ही वो जो माल वापस कर रहा है उसके साथ ये debit note supplier को भी भीशता है कई बार खरीददार जब supplier को माल खराब होने की शिकायत करता है और supplier उस नुकसान की भरपाई के लिए कोई amount निशिक करता है तो उसके लिए भी खरीददार अपने यहां debit note बनाता है और supplier को भी भीशता है debit note में supplier की details के साथ माल की details या छोट का कारण और amount भी लिखा होता है पास्तो में debit note और credit note एक दूसरे के पूरक है खरीदार के लिए जो debit note है वो supplier के लिए credit note है और इसी तरह यदे किसी कारण से supplier debit note इशू करता है तो वो खरीदार के लिए credit note होता है GST law आने के बाद अब debit note और credit note में वो सभी details देना ज़रूरी हैं जो आप invoice में देते हैं इस वीडियो सिरीज में आगे हम debit note और credit note को अच्छे से समझाएंगे अगला document है voucher voucher accounting द्वारा बनाया जाता है और उस पर व्यापार या website के स्वामी या जो भी जवाबदार व्यक्ती है उसके sign करवाए जाते हैं इससे ये confirm होता है कि sign करने वाले को voucher के पूरे विवरंग की जानकारी है voucher में जिसे भुकतान किया गया है उसकी details किस कारण से भुकतान किया गया है उसकी details और amount की details होती है तो अभी आपने देखा कि source documents क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं साथ ही आपने ये भी जाना कि बगेर source document के आप tally में transaction record नहीं कर सकते इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि tally में transaction record करने के लिए vouchers क्या होते हैं और किस voucher का उप्योग किस तरह के transaction के लिए किया जाता है कि अपने तरह किस अपने चाहिए जाप प्रवाद़ के लिए जापने आपको अपने हैं